हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। दोस्तों, पंजाब सरकार द्वारा कुछ नए इंस्ट्रक्शन जारी की गई हैं जिनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपने PSTET के लिए अप्लाई कर दिया है या फिर अप्लाई करना है तो एग्ज़ाम से पहले इन इंस्ट्रक्शन को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि PSTET के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है तो वो आप तक पहले पहुँच जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि PSTET की वेबसाइट पर कुछ न्यू इंस्ट्रक्शन जारी की गई हैं जिनको मैं आपको टर्न बाय टर्न बताता हूं। तो सबसे पहली जो important notice है उसमें सबसे पहली जो लाइन लिखी है कि the examination centres will be allotted by the office staff itself. कुछ लोगों के क्वेश्चन थे, क्यूरीज थी कि सेंटर की ऑप्शन नहीं आ रही है, तो यहाँ पर उन्होंने क्लियर कर दिया है कि जो भी सेंटर्स हो गए वो डिपार्टमेंट की तरफ से एडमिट कार्ड में ही आपको मिलने वाले हैं। तो सेकंड इंस्ट्रक्शन है वो है the first language for the examination will be Punjabi and the second language will be English. इसमें बताया गया है कि जब भी आप अपना फॉर्म फिल करेंगे वहाँ पर आपको कोई भी लैंग्वेज की ऑप्शन नहीं मिलेगी। जो भी आपका एग्जामिनेशन में लैंग्वेज होगी वो फर्स्ट लैंग्वेज जो है वो पंजाबी होगी और सेकेंड लैंग्वेज है वो इंग्लिश में होगी। तो थर्ड जो नोटिस है उसमें लिखा है कि as per the instruction issued from the time to time for PSTET examination B Ed 1 और 2 year degree candidates are also eligible to appear for the exam. जिसका मतलब है कि PSTET के लिए जो भी इंस्ट्रक्शन पिछली आ रही हैं या जो भी इंस्ट्रक्शन है उसमें एग्जामिनेशन के लिए PSTET के लिए बीएड जिन्होंने 1 ईयर या 2 ईयर की है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, वो भी अपेयर्ड हो सकते हैं इसमें। अगर आपने अभी तक PSTET के लिए अप्लाई नहीं किया है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है जहां पर आप उस वीडियो से देख सकते हैं कि कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप वहां पर पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, फोर्थ जो नोटिस है वहां पर लिखा है additional qualification in the exam is not required. तो उधर पर आपको जस्ट ट्वेल्थ की इंफॉर्मेशन बनी है क्वालिफिकेशन के लिए और आपने जो भी डिप्लोमा या डिग्री की है, ईटीटी की है या बीएड की है, उसकी इंफॉर्मेशन ही आपने फिल करनी है। वहाँ पर आपको कोई भी मैट्रिक, ग्रेजुएशन या कोई और भी एक्स्ट्रा आपने अगर कोई डिग्री या क्वालिफिकेशन की है तो वो आपको वहाँ पर भरने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, फिफ्थ नोटिस में लिखा है passing the PSTET exam only qualify you to apply for the job, passing this test is not a commitment to a job. तो इसका मतलब है कि अगर आप PSTET की परीक्षा को पास कर लेते हैं तो आप नौकरी के लिए अप्लाई करने के लिए योग्य हो जाएंगे और क्वालिफाई हो जाएंगे। इस एग्जामिनेशन को पास करना आपको नौकरी देने के लिए वो कमिटमेंट नहीं है। तो दोस्तों, सिक्स नोटिस के बारे में बात करते हैं। In case of submission of more than one fee the remaining fee will be refunded keeping the first fee. तो दोस्तों, इसमें क्या हो रहा है कि कुछ लोग अप्लाई कर रहे हैं तो उनकी जो फीस है वो, अ, कट हो जाती है, पेमेंट हो जाती है, पर वो आपको वहाँ पर पेमेंट की अपडेट की ऑप्शन नहीं आती। तो कई बार क्या हो रहा है कि कुछ लोग बार-बार फीस को सबमिट कर रहे हैं या फ़ीस को जमा करा रहे हैं। तो इस उनके लिए ये पॉइंट लिखा हुआ है कि अगर आपने एक या एक से ज़्यादा बार आपने पेमेंट कर दी है तो कोई बात नहीं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो आपकी पहली फ़ीस होगी वो रख ली जाएगी और बाकी फ़ीस आपको रिफ़ंड कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस थी जो कि गवर्नमेंट द्वारा जारी की गई हैं, जिनको जाना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तो जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।